Hello friends, welcome to Student Pedia. आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं CUCET syllabus masters in Chinese entrance examination में कौन कौन से टॉपिक्स आपको कवर करने हैं। साथ में यहाँ पर जानेंगे एग्जामिनेशन पैटर्न क्या है, यहाँ पर जानेंगे आपकी जो है किस डेट पे फॉर्म आएगी, किस डेट पे एग्जामिनेशन होगा। और देखिए सारे डेट यहाँ पर टेंटेटिव है। क्यों मैं ये बात बोल रहा हूँ, क्योंकि ऑफिशियल डेट अभी तक रिलीज नहीं की गई है। तो सबसे पहले पैटर्न जान लें। हंड्रेड आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आपका जो होता है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है, यानी कंप्यूटर पर आपको जो है सेलेक्ट करना होता है, वहीं पर आपका सबमिट होगा। ओ एम आर शीट आपको देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पर बात करें टू आवर्स का आपका टेस्ट रहेगा, जो कि इनफ है, मैं मानता हूँ ये इनफ है। आप उस टाइम पे अच्छा स्कोर कर लेंगे अगर अच्छे से आप स्टडी करके जाते हैं तो। अब बात करें टेंटेटिव डेट्स की, यहाँ पर क्या निकल कर आ रही है, कब फॉर्म आएगी। बोला गया है मार्च अप्रैल में फॉर्म आ जाएगी। आपका एग्जामिनेशन जून जुलाई तक करा लिए जाएंगे। एडमिशन अगस्त सितंबर में आपको मिल जाएगी। अगर नॉर्मल सिचुएशन रही, कोविड यहाँ पर जो है फिर से स्प्रेड ना हो और इफेक्टिव ना हो, तो यहाँ पर बिल्कुल आपके जो है सेम डेट में यहाँ पर देखा जाएगा कि एग्जामिनेशन वगैरह होंगे, एडमिशन आपको देखने को मिलेगा। लास्ट ईयर काफ़ी लेट हो गई थी। और यहाँ पर CUCET की बात करें तो मल्टीपल सेंट्रल यूनिवर्सिटी में ये अलाउ कर देते हैं। अगर आप एग्जामिनेशन देते हैं यहाँ पर तो आप एलिजिबल हो जाते हैं एडमिशन लेने के लिए, बस आपको काउंसलिंग करनी होती है। जहां भी आपको मास्टर्स इन चाइनीज प्रोवाइड किया गया है वहां आप एलिजिबल हो जाएंगे एग्जामिनेशन देने के बाद। बात करें यहाँ पर देखिए पार्ट ए और पार्ट बी आपको देखने को मिलेगा। पार्ट ए जो है 25 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जिसमें इंग्लिश जनरल अवेयरनेस आपकी रहती है, जीके आप बोल लीजिए, और न्यूमेरिकल एबिलिटी देखने को मिलती है, ठीक है। साथ में यहाँ पर बात करें पार्ट बी में 75 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे, जो कि आपके डोमेन से हो सकता है क्वेश्चन पूछे जाए। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं दो टॉपिक्स यहाँ पर सब टॉपिक्स देखने को मिल रहे हैं। चाइनीज लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चंस होंगे और एक होगा question based on Chinese history, culture, society, Chinese CPC, politics, government structure, Chinese geography, general awareness about current affairs concerning Chinese, Chinese literature. ये सब जो है सारे टॉपिक्स आपको पूछे जाएंगे, जो कि मैं मानता हूँ आपने ग्रेजुएशन में पढ़ा होगा। पर चाइनीज लैंग्वेज पे जो है आपको ज़्यादा फोकस करना है, ये तो हो जाएगा आप अगर अच्छे एक्टिव हैं या आप जो है अच्छे से पढ़ाई करते हैं तो सेकंड जो है टॉपिक हो जाएगा। पर मेरा मानना है फर्स्ट जो है आप देख रहे हैं चाइनीज लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चंस, उसमें आपको खासा ध्यान देना होगा। काफ़ी कम स्कोर्स आते हैं इसी पे। जैसे यहाँ पर क्या पूछा जाएगा, elementary to advance level including grammar, sentence structure, idioms, idiomatic expression, synonyms, antonyms, arranging various sentence in meaningful construction. और ये जो है लैंग्वेज बेस्ड जितने भी होते हैं, ग्रामर पार्ट जो होता है चाइनीज का, उससे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो कहीं ना कहीं इस पर आपको अच्छा स्कोर करना है। आप अगर अच्छी यूनिवर्सिटी आपको चाहिए, बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ में चाइनीज़ के कोर्सेज आपको प्रोवाइड किया गया है, तो प्रॉब्लम नहीं होगी। तो होप आपको समझ में आ गया होगा। अगर इसके रिगार्डिंग कुछ क्वेश्चंस हो तो मुझसे पूछ सकते हैं आप, मैं कोशिश करूंगा क्वेश्चन भी प्रोवाइड करने की, चाहे जिससे आपको जो है यहाँ पर आइडिया हो जाए। Thanks for watching, best of luck.